Hello friends, अभी हमने कुछ क्वेश्चंस लिए थे Basic Electricity के, अब कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं आइए। तो अगला जो क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, वो सिंपल क्वेश्चन है, बहुत हाई फाई नहीं है। इसमें सिंपल ये पूछा गया है कि two two four P F capacitors are connected in parallel, what is what is equivalent capacitance। ठीक है, एक जो हमको ऑप्शन है यहाँ पे है वो है टू पिकोफैराड, सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे फोर पिकोफैराड, थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे एट पिकोफैराड और फोर्थ जो ऑप्शन हमको दे रखा है वो दे रखा है सिक्सटीन पिकोफैराड। तो बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा राइट आंसर इसका। ये पैरेलल में जोड़ेंगे तो पैरेलल में जोड़ेंगे तो सी इक्विवेलेंट क्या होता है, C one plus C two होता है। तो मतलब फोर पी एफ और फोर पी एफ को आप ऐड कर रहे हैं तो मतलब कितना हुआ, एट पिकोफैराड हो गया। अगर यहाँ पे पूछा जाता, सीरीज में पूछा जाता, अगर ये पैरेलल था इसलिए आप इसको क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। सीरीज में पूछा जाता तो सी इक्विवेलेंट क्या होता, one divide by C one plus one divide by C two होता। अब one divide by C one मतलब कि four plus one by four यानी कि वन बाई टू हो गया। तब उस केस में सी इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आती है आपकी, टू पिकोफैराड आती है। ठीक है, तो इसका जिन स्टूडेंट्स ने ऑप्शन थ्री में टिक किया है वो सही है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, अगला क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि calculate the equivalent resistance of the circuit. हमको अब equivalent resistance of circuit find out करना है। अब देखो इसमें ये सर्किट हमारा इस प्रकार से है, ये आपका है फोर ओम, ठीक है, ये आपका है टू ओम, ये आपका है फोर ओम और ये आपका है फोर ओम। ठीक है, अब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा? ए ऑप्शन है आपका टू ओम, ऑप्शन बी है आपका यहाँ पे फोर ओम, ऑप्शन सी है आपका वन ओम और ऑप्शन डी है यहाँ पे आपका एट ओम। बताएं स्टूडेंट्स क्या होगा इसका राइट आंसर? देखो ये फोर ओम और ये फोर ओम पैरेलल में है तो मिलके क्या हो जाएंगे, ये टू ओम हो जाएंगे। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर रहा हूं मैं, तो इसको हम क्या लिखेंगे, ऐसे लिख सकते हैं, फोर ओम ये है, ये आपका टू ओम है और ये जो फोर ओम और ये फोर ओम मिलके बन गए टू ओम। ठीक है, अब ये टू ओम और ये टू ओम कनेक्ट है किसमें, सीरीज में, तो इक्विवेलेंट सर्किट क्या बन गया आपका फोर ओम और ये फोर ओम, ये फोर ओम है, ये फोर ओम है। अब ये क्योंकि पैरेलल में जुड़े हैं तो रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा टोटल मिला के टू ओम हो जाएगा। ठीक है, तो जिन स्टूडेंट ने ऑप्शन ए में टिक किया था वो सही है। तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया सभी स्टूडेंट्स को कैसे हमने किया भाई। सीरीज में हो जाएगा R one plus R two और पैरेलल में क्या होगा R one R two divided by R one plus R two. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। अब थर्ड क्वेश्चन लेंगे इस सीरीज में। थर्ड क्वेश्चन ये है कि रेजिस्टेंस का एक कोड दिया गया है, रेजिस्टेंस का एक कोड हमको दिया गया है टू एम फाइव। अब आपको बताना है कि इसकी वैल्यू क्या है। तो पहला ऑप्शन है two into ten power three, फिर ऑप्शन बी यहाँ पे दे रखा है टू पॉइंट फाइव ओम, फिर ऑप्शन सी यहाँ पे दे रखा है two point five into ten to the power three और ऑप्शन डी जो है यहाँ पे दे रखा है आपको two point five into ten to the power six. तो बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। देखो टू एम फाइव लिखा है तो ये टू एम फाइव मतलब टू और फाइव के बीच में एक पॉइंट है, ये तो आपको समझ में आ रहा है। अब एम का मतलब क्या होता है? एम का मतलब होता है मेगा, मेगा का मतलब क्या होता है बादल, बादल नहीं होता, टेन पावर सिक्स होता है। ठीक है, तो two point five into ten to the power six, two point five into ten to the power six ohm आपका आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे मैं ये लिख के देता टू के एट लिख के देता, टू के एट लिख के देता तो इसका मतलब कितना होता, two point eight into ten to the power three ओम या फिर two point eight kilo ohm आप इसको लिखते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। थर्ड क्वेश्चन इजी क्वेश्चन था, एग्जाम में आए तो कंफ्यूज मत होना। कोड जो है दो प्रकार से लिखे जाते हैं, एक तो टू एम फाइव दे देगा, एक आपको दे देगा कि भाई एक है रजिस्टर, इसमें जो फर्स्ट जो स्ट्रिंग है वो है रेड कलर की, उसके बाद है ब्लैक कलर की, उसके बाद है ब्लू कलर की, ऐसे कोडेड करके भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, तो वो भी हम अभी आपको नेक्स्ट कराएंगे। तो और ये जो है ना टू एम फाइव या फिर टू के फाइव, ये भी एक क्या है तरीका है रेजिस्टेंस को कोड करने का। अब देखो फोर्थ क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या है कि which is not correct, इसमें से कौन सी चीज जो है करेक्ट नहीं है। तो देखो पहला ऑप्शन है कि C is equal to E A D, E क्या है आपकी डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, B क्या है Q is equal to C V, और ऑप्शन सी यहाँ पे दे रखा है C is equal to Q V, और ऑप्शन डी यहाँ पे दे रखा है energy stored in capacitor half C V square. तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत आसान है, इसका राइट आंसर होगा not correct. कौन सा करेक्ट नहीं है, ये चीज करेक्ट नहीं है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। Q is equal to क्या होता है, सी वी के बराबर होता है। I is equal to क्या होता है, डी क्यू भाग D T C D V divide by D T होता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखना है आपको। और ये एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर होती है, और ये कैपेसिटेंस होता है एक पैरेलल कैपेसिटर का, जिसमें ये ये तो डिस्टेंस बिटवीन देम होती है, और जो प्लेट का जो एरिया होता है ना वो है यहाँ पे ए। ठीक है, ये सभी को समझ में आ गया। फिफ्थ क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन हमारा ये है, calculate calculate the energy stored in capacitor. एक कैपेसिटर में कितनी एनर्जी है स्टोर होगी वो आपको बतानी है। कैपेसिटर की वैल्यू क्या दे रखी है यहाँ पे, टेन माइक्रो फेराड दे रखी है, और वोल्टेज जो है वो है टेन वोल्ट। और यहाँ पे हमको ऑप्शन दे रखे हैं five into ten to the power minus four joule. Option B दे रखा है five into ten to the power minus three joule. Option C हमको दे रखा है यहाँ पे five into ten to the power two joule, और ऑप्शन डी यहाँ पे दे रखा है हमको फाइव जूल। तो बताइए स्टूडेंट क्या होगा इसका राइट आंसर।
एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर क्या होती है, is equal to half C V square होती है, ठीक है। हाफ सी की वैल्यू क्या है, टेन, we square मतलब हंड्रेड हो गया, टेन का स्क्वायर किया हंड्रेड हो गया। अब टेन और ये टेन पावर माइनस सिक्स भी यहाँ पर आएगा, क्यों आएगा, क्योंकि ये माइक्रो फेराड में था। अब देखो जूल में हमने चेंज किया, ये हो गया आपका फाइव, तो ये हो गया फाइव, ये टेन पावर टू है, ये टेन पावर माइनस सिक्स है, तो five into ten power minus four joule हो गया। अब five into ten power minus four joule कहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको ऑप्शन ए में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आ गया। अब देखो सिक्स क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। सिक्स क्वेश्चन ये है कि calculate the current flowing in the capacitor, calculate the current flowing in a capacitor, जहां पे हमको कैपेसिटेंस की वैल्यू दे रखी है टेन माइक्रोफैराड और सप्लाई में जो वोल्टेज जो है वो हमने सप्लाई जो कर रखी है two thirty volt at fifty hertz हमने। तो बताइए स्टूडेंट क्या होगा इसका राइट आंसर। यहाँ पे ऑप्शन एक ए है फर्स्ट ए, ऑप्शन बी जो है यहाँ पे है point seven two two A है, ऑप्शन सी जो है यहाँ पे है वो पॉइंट फाइव ए है, और ऑप्शन डी जो है यहाँ पे वो टू एम्पियर है। तो बताइए स्टूडेंट्स इसको सॉल्व करके। भाई देखो V is equal to होता है क्या, I into Z होता है, ठीक है। आपको क्या निकालना है, I, I is equal to क्या होता है, V divide by Z होता है। Z क्या है, इंपिडेंस है। इंपिडेंस यहाँ पे क्या है, एक्स सी है, क्योंकि कैपेसिटेंस की बात है। एक्स सी क्या होता है, एक्स सी होता है one divide by omega C. तो ये कितना हो गया, V into omega C हो गया। अब देखो V into omega क्या होता है, टू पाई एफ होता है इंटू सी। अब देखो सब चीज को एक साथ लिख दो, V कितना है आपकी टू थर्टी वोल्ट है साहब, और आपकी इंटू टू कर रहे होंगे आप, ठीक है, और पाई पाई वो थ्री पॉइंट वन फोर आप लिख लें। फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज दे रखी है और capacitor ten into ten power minus six दे रखा है, ठीक है। अब इसको आपको जो है सॉल्व करना है, ओके। तो देखो स्टूडेंट्स फिफ्टी और टू जो है ना, ये तो बन जाएगा क्या, हंड्रेड बन जाएगा। इसको हटा दो यहाँ से, इसको यहाँ से हटा दो, ठीक है, और ये टेन पावर माइनस फोर कर दो, ठीक है। अच्छा ये टेन भी था, इसका टेन भी आप यहाँ से हटा दो, तो ये टेन पावर क्या हो गया, माइनस थ्री हो गया। अब अपने पास में क्या बचा, two thirty into three point one four बचा और into ten to power minus three बचा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर आपका आएगा सब चीज सही है, कहीं हम गलती तो कुछ नहीं कर रहे हैं। देखो calculate the current flowing in the capacitor of the when the, सब चीज सही है, चलो करते हैं। तो देखो टू थर्टी यहाँ पर है और two three point one four यहाँ पर है और ये टेन पावर माइनस थ्री यहाँ पे दे रखा है। अब ये जीरो भी यहाँ से एक बार काट दो तो ये माइनस टू हो गया, ठीक है। अब twenty three into three point one four है तो ट्वेंटी थ्री इंटू थ्री कितना होता है, ट्वेंटी थ्री इंटू थ्री आपका सिक्सटी नाइन होता है, ठीक है। अब टेन पावर माइनस टू है तो मतलब पॉइंट सिक्स नाइन आ गया। अब आपने यहाँ पे आपने थोड़ी सी कंजूसी कर दी थी, थ्री लिख दिया था, आगे क्या था वन और फोर और था, तो मतलब कि वैल्यू पॉइंट सिक्स नाइन से ज्यादा होगी, तो पॉइंट सिक्स नाइन से थोड़ी सी वैल्यू ज्यादा होगी, तो राइट आंसर हमारा ये होगा option B point seven two two ampere. ठीक है, समझ में आया भाई? देखो जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा सवाल आपको सॉल्व करना है, नहीं, आपको समझना है कि फटाफट कैसे कैलकुलेशन करनी है आपको। अब ऐसे नहीं थ्री पॉइंट वन फोर से आप मल्टीप्लाई करने लग जाओ और समय अपना वेस्ट करो, ऐसे नहीं करना है आपको। और इस प्रकार से आपको अपना आंसर निकालना है। ये ध्यान रखना है V is equal to I Z होगा, I is equal to V by Z होगा। और कैपेसिटर के केस में जो रिएक्टेंस होता है, एक्सी की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, one divide by omega C होती है, जहाँ पे ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू टू पाई एफ होती है। ठीक है, तो सिक्स क्वेश्चन भी सभी को समझ में आ गया होगा। अब हम लेते हैं हमारा अब सीरीज में सेवेंथ क्वेश्चन। मजा आ रहा है बच्चों, समझ में आ रहा है सब चीज, बहुत अच्छी बात है। अब इक्विवेलेंट कैपेसिटर निकालना है सर, आपको एट दे रखा है। कई बार बच्चे कैपेसिटर में ना गलती कर देते हैं, जबकि पता है कि रजिस्टर और कैपेसिटर का जो नेचर है वो डिफरेंट है और इंडक्टर का रजिस्टर और इंडक्टर के साथ में रहेगा। ठीक है, ये एट है आपका, ये फोर है आपका, ये आपका है, ये आपका है फोर, और यहाँ पे आपको इस प्रकार से कनेक्शन है इसके। ठीक है, अब इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगा, टू फेराड होगा, ऑप्शन बी है फोर फेराड होगा, ऑप्शन सी है आपका एट फेराड होगा, और ऑप्शन डी जो कह रहा है वो है आपका सिक्सटीन फेराड होगा। बताइए स्टूडेंट क्या होगा इसका राइट आंसर। भाई देखो कैपेसिटर अगर पैरेलल में जुड़ेंगे ना, पैरेलल में जुड़ेंगे तो C one plus C two होगा, और अगर ये कैपेसिटर अगर सीरीज में जुड़ेंगे, श्रेणिका में जुड़ेंगे तो C one into C two divide by C one plus C two होगा। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखते हुए सॉल्व करेंगे इसको। देखो फोर फेराड और फोर फेराड, ये फोर फेराड और फोर फेराड मिलके कितना हो गया, सीरीज में था तो ये कितना हो गया आपका, सॉरी पैरेलल में है ये, ठीक है, तो कितना हो गया ये पैरेलल में है तो ऐड हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा आपका एट फेराड और ये आपका एट फेराड आपका हो गया, ठीक है। अब ये एट फेराड और एट फेराड क्या है, सीरीज में है, तो क्या हो जाएगा एट डिवाइड बाई टू यानी कि फोर फेराड आपका आंसर होना चाहिए। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो eight into eight divided by eight plus eight मतलब कि सिक्सटीन, ये टू और ये फोर आपका हो गया। तो यहाँ पे जिस स्टूडेंट ने ऑप्शन बी में टिक किया था वो सही है, ठीक है। तो सेवन क्वेश्चन भी इजी था, सभी को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे यही चीज दे रखी है, इंडक्टर के लिए दे रखी है, इक्विवेलेंट इंडक्टेंस हमको यहाँ पे निकालना है। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू दे रखी है वन पॉइंट फाइव हेनरी दे रखी है, यहाँ पे इसकी वैल्यू जो है वो नाइन हेनरी दे रखी है, और यहाँ पे इसकी वैल्यू जो है वो थ्री हेनरी दे रखी है, और यहाँ पे इसकी वैल्यू जो है थ्री हेनरी दे रखी है, और यहाँ पे जो इसकी वैल्यू है वो थ्री हेनरी दे रखी है, ठीक है। अब आपको बताना है कि इक्विवेलेंट आपका इंडक्टेंस कितना होगा। तो स्टूडेंट सब एक बार सॉल्व करें, उसके बाद ही इसका सॉल्यूशन आपको देखने का है। फोर पॉइंट फाइव हेनरी है, ऑप्शन बी है आपका यहाँ पे थ्री हेनरी है, ऑप्शन सी है यहाँ पे आपका सिक्स हेनरी है, और ऑप्शन डी यहाँ पे आपका नाइन हेनरी है, ठीक है। करो इसको सॉल्व। भाई जब इंडक्टर दिया जाएगा ना, इंडक्टर और रेजिस्टेंस का जो बिहेवियर है वो एक ही है। तो देखो ये थ्री हेनरी, थ्री हेनरी और थ्री हेनरी किसमें है, सीरीज में है। सीरीज में टोटल क्या हो जाएगा, R one plus R two plus R three होता है, मतलब कि L one plus L two plus L three होता है, ठीक है। तो ये तीनों ऐड करके कितना हो गया, नाइन हेनरी हो गया। तो अब जो सर्किट आपका बना वो क्या बना कि भाई ये वन पॉइंट फाइव हेनरी है, ये आपका नाइन हेनरी है, और ये आपका क्या है, नाइन हेनरी है। अभी नाइन हेनरी और नाइन हेनरी किसमें है, पैरेलल में है, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो ये आपका हो गया वन पॉइंट फाइव और ये आपका जो है हो गया फोर पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। अब क्या हो गया, ये आपका जो है वन पॉइंट फाइव हो गया और ये आपका क्या हो गया, फोर पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। अब वन पॉइंट फाइव और फोर पॉइंट फाइव मिला के कितना हो गया आपका, सिक्स हेनरी हो गया, क्योंकि ये R one plus R two करके L one plus L two से ऐड होंगे, तो हमारा वैल्यू होगा सिक्स हेनरी, हमारा राइट आंसर होगा। तो आसान क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट बात ये थी कि रजिस्टर और इंडक्टर एक प्रकार से काम करते हैं और कैपेसिटर आपका डिफरेंट टाइप से काम करता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों ने कर लिया। अब देखो नाइन्थ क्वेश्चन लेते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में हमको करंट निकालनी है, आई की वैल्यू क्या होगी। अब देखो इसमें जो है आपकी ट्वेंटी वोल्ट ये आपकी सप्लाई है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है आपका फोर ओम का और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है आपका फोर ओम का। अब यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है आपका टू ओम का और यहाँ पे एक आपका रेजिस्टेंस है वन ओम का। अब यहाँ पे आपको जो करंट है ना वो ये करंट आपको निकालनी है, इसकी वैल्यू आई। और हमको यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखे हैं वो दे रखा है यहाँ पे टू एम्पियर, ऑप्शन बी दे रखा है यहाँ पे एट एम्पियर, ऑप्शन सी दे रखा है यहाँ पे फोर एम्पियर और ऑप्शन डी यहाँ पे जो दे रखा है वो दे रखा है वन एम्पियर। तो बताएं स्टूडेंट्स क्या होगा हमारा राइट आंसर। भाई इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लो, सिंपल बात है। ये वन ओम और टू ओम, ठीक है, सीरीज में है तो ये क्या हो जाएंगे, थ्री ओम हो जाएंगे। ये फोर ओम और फोर ओम सीरीज में है, पैरेलल में है, तो कितने हो जाएंगे, ये टू ओम हो जाएगा। अब यहाँ पे आपने वोल्टेज कितनी दे रखी है, यहाँ पे आपने वोल्टेज ट्वेंटी वोल्टेज दे रखी है, ठीक है। अब टू ओम और थ्री ओम पैरेलल सीरीज में है तो क्या बन जाएंगे, ये फाइव ओम बन जाएंगे। और यहाँ पे आपने क्या दे रखी है, ट्वेंटी वोल्ट दे रखी है, तो यहाँ पे आई कितनी आएगी आपकी, V divide by are आएगी। तो वी कितना है यहाँ पे ट्वेंटी और आर है आपका फाइव, तो कितना आ गया आपका फोर एम्पियर। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक सोर्स से मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए थे, लगभग ये नौ क्वेश्चन नाइन क्वेश्चन तो ये लिए, उससे पहले हमने टेन क्वेश्चन समथिंग और लिए थे, तो नाइनटीन क्वेश्चन हमने ले लिए। तो अभी हम कुछ और क्वेश्चंस और लेंगे क्योंकि ये जो चैप्टर है बेहद इंपॉर्टेंट है। और मेरे ख्याल से अभी तक जितने भी क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूँ आपको, वो आपको एक एक करके सब चीज़ समझ में आ रही होगी। आ रही है नहीं आ रही स्टूडेंट्स? आ रही है तो और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये आपका Basic Electricity का, तो इसको आप जरूर इसको बनाइए एक एक सवाल को, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत चांसेस है आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आपके आने के, ठीक है। और बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट हमारे क्लास में, जिसमें हम कुछ और क्वेश्चन लेने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं। अब हम एक और सोर्स से अब लेंगे क्वेश्चन। तो इस सोर्स का जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि थ्री सेकेंड में किसी तार से होकर सॉरी किसी तार में फाइव सेकेंड के लिए विद्युत द्वारा प्रवाहित करने पर साठ जूल ऊष्मा उत्पन्न होती है। If we send कितनी आ, के लिए, okay, if we send a current for five second five second five second, okay, if we send current for five second then thirty joule of energy is dissipated. Energy इसमें से वेस्ट जो हो रही है, आई स्क्वायर आर लॉ जिसको बोलते हैं। यदि यही धारा if same current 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 is is flow is flowing through, if same current is flowing through through wire of half resistance, अगर सेम करंट हम हाफ रेजिस्टेंस के वायर से फ्लो करें for five second five second the energy energy dissipated will be, ठीक है, पहला हमारा यहाँ पे ऑप्शन है फिफ्टीन जूल, ऑप्शन बी है यहाँ पे हमारा थर्टी जूल, ऑप्शन सी है हमारा यहाँ पे सिक्सटी जूल, ऑप्शन डी है हमारा यहाँ पे वन ट्वेंटी जूल। तो बताइए स्टूडेंट क्या होगा इसका राइट आंसर? भाई देखो एनर्जी जो होती है ना वो होगी आपकी आई स्क्वायर are के प्रोपोर्शनल है। अब ये किसकी प्रोपोर्शनल हो रही है? आर के, मतलब एनर्जी are के प्रोपोर्शनल हो रही है, ठीक है। अब एनर्जी किसके प्रोपोर्शनल हो रही है? आर के proportional, I square R T होती है। अब टाइम भी सेम है, करंट भी सेम है, एनर्जी रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल है। अब अगर रेजिस्टेंस अगर आपने हाफ कर दोगे तो एनर्जी भी कितनी हो जाएगी आपकी, हाफ हो जाएगी। तो ये अगर यहाँ पे आपकी थर्टी जूल हो रही होती तो आप कितनी हो जाएगी आपकी, फिफ्टीन जूल हो जाती है, आपका आंसर होता फिफ्टीन जूल। सिंपल सी बात है। अगर यहाँ पे मैं ये चीज बोलता कि सारी कंडीशन सेम है, अगर मैं क्वेश्चन आपसे ये फ्रेम करता सारी कंडीशन सेम है और अब की बार जो करंट हम जो पास कर रहे हैं वो हम हाफ कर देते, ठीक है, और पहले अर्लियर जो एनर्जी डिसिपेट हो रही थी वो हो रही थी थर्टी जूल, और अब बताना है आपको कि अब कितनी एनर्जी डिसिपेट होगी, तब आपका आंसर अगर फिफ्टीन जूल है तो आपका आंसर ये गलत हो जाएगा। क्यों? अब हो जाएगा आपका सेवन पॉइंट फाइव जूल। क्यों? Energy is equal to I square R T के प्रोपोर्शनल है, ठीक है, energy is equal to I square R T, proportional नहीं, energy is equal to I square R T है। अब आर भी सेम है और टी भी सेम है और आई के प्रोपोर्शनल हो गई है, ठीक है। अब आपने आई भाग टू कर दिया, ठीक है, तो कितना हो गया ये I square divide by four हो गया, तो एनर्जी भी कितनी हो जाएगी, एनर्जी ई बाय फोर हो जाएगी। तब उस केस में आप थर्टी बाय फोर करेंगे और आपका आपका आंसर होगा सेवन पॉइंट फाइव जूल, ठीक है। समझे स्टूडेंट, ये अच्छा क्वेश्चन था, इस पे बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं। यहाँ पे जो हमने क्वेश्चन लिया था, यहाँ पे हम बात कर रहे थे इससे पहले किसकी, क्या हम वेरी कर रहे थे, रजिस्टर को हमने हाफ किया था। अगर यहाँ पे अगर यहाँ पे करंट को हाफ किया होता तब आपको क्या करना है समझ गए, अगर आपको टाइम को भी चेंज करना है तो भी क्या करना है समझ गए। बेसिक बात यह है दोस्तों, आपको ये समझना है कि energy is equal to I square R T होता है, ठीक है।
Energy is equal to I square R into T होता है। तो अगर I change करोगे, are change करोगे और टी चेंज करोगे तो उसके अकॉर्डिंग आपकी चीज चेंज होगी, एनर्जी चेंज होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन आप सब लोगों ने कर लिया। अब देखो दूसरा क्वेश्चन ये है कि if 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 a square if a square is made by four resistor four resistors of value of value ten ohm, then resistance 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 across any of its sides पूछा गया है। यहाँ पे ऑप्शन है आपका टेन ओम, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, fifteen divided by two ohm. Option C है आपका thirty divide by two ohm और ऑप्शन डी है यहाँ पे फोर्टी ओम। समझे? आपके पास में चार रजिस्टर थे, उनसे बैठ के आपने क्या बना दिया, एक स्क्वायर बना दिया। अब ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, और ए और डी कोई भी आप साइड ले लो, इसके अक्रॉस आपको रेजिस्टेंस निकालना है। तो क्या होगा ये बताओ, सिंपल सा क्वेश्चन है। ये आर है, ये आर है, ये आर है और ये आर है, ठीक है। अब ये, ये और ये किसमें कनेक्टेड है, सीरीज में कनेक्टेड है, तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं, ये हो गया मेरा आर, ये हो गया ए, ये हो गया डी, ठीक है। ये जो है सीरीज में है तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई आपकी, थ्री are हो गई, ठीक है। अब थ्री are और आर किस में है, पैरेलल में है, तो कैसे लिखेंगे आप, three R into R divide by दोनों को प्लस करेंगे फोर are करेंगे, ठीक है। तो क्या आएगा आपको, थ्री बाय फोर are आएगा। अब थ्री बाय फोर are और आर की वैल्यू क्या है, टेन ओम, तो three by four into ten, ठीक है। तो ये हो गया थर्टी डिवाइडेड बाई फोर, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, फिफ्टीन डिवाइडेड बाई टू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन। अब इसी क्वेश्चन में एक वेरिएशन ये भी आ सकता है कि यहाँ पे resistance across any of its sides बोला है। अगर रेजिस्टेंस अक्रॉस इट्स डायगोनल बोलते, एनी ऑफ डायगोनल बोलते, तब आपका क्या आंसर होता। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूं मैं, अगर डायगोनल आपसे बोला जाता था तब आप क्या करते, मतलब कि ये है आपका ए, ये है आपका बी, ये है आपका सी और ये है आपका डी। अभी आपने इसके और इसके अक्रॉस निकाला था, अब मैं बोल रहा हूं इसके अक्रॉस और इसके अक्रॉस आप निकालोगे, ठीक है। तो ये है आर, ये है आर, ये है आर और ये है आर। अब देखो अब आप देखो ये आर और ये आर क्या है, सीरीज में है, ठीक है, और ये आर और ये आर क्या है, सीरीज में। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ए और सी के अक्रॉस आपको निकालना है, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हो, ये हो गया आपका टू are और ये हो गया आपका टू are, ठीक है, क्योंकि ये सीरीज में थे। अब टू are और टू are parallel में है, तो अब इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, डिवाइड बाई टू हो जाएगा, मतलब कि ए और सी के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा, आर। तो अगर आपसे पूछा जाए डायगोनल तो आपको लिखना है क्या, आर। अगर आपसे पूछा जाता है साइड्स तो आपको क्या लिखना रहेगा, इसमें क्या पढ़ा था अपन ने यहाँ पे, two R by three R by four पढ़ा था ना, हाँ three by three by four R हमने यहाँ पढ़ा था, ठीक है। ये चीज हो गई, सभी स्टूडेंट समझ में आ गए ये क्वेश्चन आपको। अब ये सेकंड क्वेश्चन हो गया, थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। थर्ड क्वेश्चन हमको ये दे रखा है कि पचास वॉट के टेन बल्बों को यदि प्रतिदिन दस घंटे जलाया जाए तब एक माह तीस दिन में किलोवाट घंटों की कितनी विद्युत ऊर्जा की खपत होगी। देखो पचास वॉट के बल्ब है, ठीक है, और ये कितने बल्ब है ऐसे, क्वांटिटी कितनी है, टेन क्वांटिटी है, ठीक है। और डेली प्रतिदिन कितने घंटे हम लोग इसको चला रहे हैं, टेन आवर्स हम इसको चला रहे हैं, ठीक है। और तीस दिन में मतलब थर्टी डे में उसकी कितनी एनर्जी किलोवाट में आपसे पूछी गई है, किलोवाट आवर में पूछी गई है। तो ए ऑप्शन है आपका यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड, ऑप्शन बी है यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, ऑप्शन सी है यहाँ पे फिफ्टीन और ऑप्शन डी जो है यहाँ पे है वन फिफ्टी। बताइए students what will be the right answer. भाई देखो टोटल what एक बल्ब कितनी खा रहा है, फिफ्टी, टेन बल्ब है कितनी खाएंगे, टेन इंटू फिफ्टी, ठीक है। अब एनर्जी क्या होती है, आई स्क्वायर आर टी, मतलब कि what into T. अब देखो वॉट कितनी हो गई, टेन इंटू फिफ्टी, टाइम क्या है टेन आवर्स है रोज का, और टोटल मिला के मंथली पूछा गया है आपसे अगर, तो यहाँ पे थर्टी डेज है और टेन आवर्स ही चल रहे हैं, तो ये आपका हो गया, ठीक है। अब आप देखो ये कितना हो गया, फिफ्टीन फिफ्टीन और one two three four, one two three four है, ठीक है।
अब ये जो थ्री है ना, ये क्या है आपका वाट में है टोटल, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वन फिफ्टी किलो वाट इसको लिख सकता हूँ, वन फिफ्टी किलो वाट। अब हमसे पूछा किसमें क्या गया है, किलो वाट आवर में पूछा गया है, तो one fifty kilo watt hour में इसको लिख सकता हूँ, क्योंकि ये वाट आवर आ रहा था इतना, इसको मैं लिख सकता हूँ वन फिफ्टी किलो वाट आवर, तो आपका ऑप्शन डी सही होगा। यहाँ पे लिखा हुआ था कि किलो वाट आवर में आपसे पूछा गया था। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, थर्ड क्वेश्चन। अब हम लोग लेते हैं यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन। तो आइए स्टूडेंट फोर्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाँ, ये है हमारा फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे कि एक स्थिर धारा के स्रोत स्रोत टेन किलो ओम के लोड पर point eight point four ampere की धारा करंट सप्लाई करता है। यदि लोड को बदलकर हंड्रेड ओम कर दिया जाए तो लोड पर धारा कितनी होगी। देखो क्वेश्चन समझो, यहाँ पे क्या दे रखा है हमको कि एक कांस्टेंट कांस्टेंट करंट सोर्स है, उस कांस्टेंट करंट सोर्स पे जो लोड हमने लगाया हुआ है वो है टेन किलो ओम हमने लगाया हुआ है, ठीक है। और कितनी सप्लाई कर रहा है ये ये सप्लाई कर रहा है आपका पॉइंट फोर एम्पियर सप्लाई कर रहा है, ठीक है। अगर हम अगर हम लोड को चेंज कर दें, अगर हम लोड को चेंज कर दें और लोड को चेंज करके हम इसकी जो रेजिस्टेंस है वो कर दें हंड्रेड ओम कर दें, ठीक है। अब आपको बताना है कि लोड करंट अब कितनी होगी, और हमको यहाँ पे ऑप्शन जो दे रखे हैं वो दे रखा है फोर्टी एम्पियर, ऑप्शन बी दे रखा है four hundred milli ampere, option C दे रखा है यहाँ पे फोर्टी मिली एम्पियर, और ऑप्शन डी जो है यहाँ पे दे रखा है हमको हंड्रेड एम्पियर। बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा। लोड पहले टेन किलो ओम था, अब हमने कितना कर दिया है point four sorry hundred ohm कर दिया है, ठीक है। अब हमको बताना है कि अब लोड करंट कितनी होगी। अच्छा क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है, बताएं स्टूडेंट, सॉल्व करें इसको। इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए स्टूडेंट्स। इसका राइट आंसर होगा B, four hundred milli ampere. भाई लोड आपने चेंज कर दिया है, पहले आपने टेन किलो ओम लगा रखा था, अब आपने रेजिस्टेंस हंड्रेड ओम कर दिया है। पर देखो स्टार्टिंग में क्या बात कही गई थी कि कांस्टेंट करंट सोर्स है, मतलब कि जो करंट सोर्स है वो आपका कांस्टेंट है और वो कितना है पॉइंट फोर एम्पियर, मतलब कि फोर हंड्रेड मिली एम्पियर। अगर ये फोर हंड्रेड मिली एम्पियर का है तो ये आपको क्या देगा, कांस्टेंट करंट देगा। तो करंट कांस्टेंट है मतलब चाहे हंड्रेड किलो ओम का लोड लगा लो, चाहे हंड्रेड ओम का लोड लगा लो, चाहे वन किलो ओम का लोड लगा लो, तो करंट will be constant. तो आंसर will be आपका ऑप्शन बी। ठीक है, सभी को समझ में आ गया हमारा ये फोर्थ क्वेश्चन।
अब देखो आगे बढ़ते हैं हम लोग, फोर्थ क्वेश्चन हमने ले लिया है। अब देखो फिफ्थ है, ये क्वेश्चन भी कई बार आता है, Ohm's law is not applicable for, तो वो पहला इसमें ऑप्शन है कि ओम्स लॉ किस पे फॉलो नहीं करता, डी सी सर्किट पे फॉलो नहीं करता, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी है high current circuit, high current circuit जहां पे जा रहा है वहां पे नहीं करता। ऑप्शन सी है स्मॉल रेजिस्टेंस के लिए नहीं करता, और ऑप्शन डी जो है यहाँ पे वो दे रखा है सेमी कंडक्टर। तो बताए स्टूडेंट्स क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? जाहिर सी बात है राइट आंसर होगा सेमी कंडक्टर। भाई देखो चाहे डी सी सर्किट हो, चाहे ए सी सर्किट हो, चाहे हाई करंट हो, ठीक है, चाहे आपकी लो करंट हो, कुछ भी हो, तो ओम्स लॉ क्या कहता है कि V is equal to I R, मतलब कि आप जैसे जैसे I को बढ़ाएंगे वोल्टेज भी आपकी वैसे वैसे बढ़ेगी, और इसका जो ग्राफ है वो इस प्रकार से रहेगा, वोल्टेज आपने बढ़ाई, करंट आपने बढ़ाई, इस प्रकार से रहेगा, ठीक है। पर जो आपका डायोड रहता है, सेमीकंडक्टर डिवाइसेस रहती है, उनका प्रिंसिपल कुछ और होता है। अगर आप यहाँ पे वोल्टेज बढ़ा रहे हो, ठीक है, तो करंट ये प्रकार के गेट की तरह काम करता है। अगर आपने वोल्टेज रिवर्स कर दी तो यहाँ पे करंट आपकी जीरो हो जाएगी। तो ये बेसिकली ओम्स लॉ नहीं होता, इसका जो कॉन्सेप्ट है, इसका जो फंक्शन एकदम डिफरेंट होता है। इसका आंसर हमारा होगा ऑप्शन डी सेमीकंडक्टर, ठीक है। अब देखो सिक्स क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। सिक्स क्वेश्चन हमारा ये है कि लैंप हमको एक दे रखा है, उसकी हमको जो रेटिंग दे रखी है वो कुछ इस प्रकार से दे रखी है, हंड्रेड what और टू ट्वेंटी वोल्ट। एक लैंप है उस पर लिखा हुआ है हंड्रेड what और टू हंड्रेड वोल्ट। अब इसका हमको निकालना है क्या, इसका हमको रेजिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो स्टूडेंट हमको जो यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं वो दे रखा है पहला हंड्रेड ओम, ऑप्शन बी हमको जो दे रखा है वो दे रखा है two hundred ohm, option C हमको जो दे रखा है वो दे रखा है फोर हंड्रेड ओम, और ऑप्शन डी जो दे रखा है यहाँ पे हमको नन ऑफ this. तो देखो आप कोई भी बल्ब ले लो, आप घरों में जो बल्ब पुराने आते थे इनकैंडेसेंट बल्ब को बोला करते थे, उस बल्ब में आप देखोगे हमेशा लिखा रहता होगा वाट रेटिंग और वोल्टेज रेटिंग लिखी रहती है। वो इसकी क्या वैल्यू बताती है एक्चुअली, वो इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू बताती है। देखो पावर is equal to क्या होता है, V into आई आप जानते हो, और आप जानते हो कि V is equal to आपका I R होता है। तो मतलब कि I is equal to क्या हो गया, V divide by are हो गया, ठीक है। अब V I की जगह आपने V divide by are आपने पुट करोगे तो क्या आएगा, V square by are आएगा, ठीक है। तो P is equal to क्या है, V square divide by R है, मतलब कि R is equal to क्या है, V square divide by पी है, ठीक है। सबको समझ में आ गई बात। अब देखो V क्या है यहाँ पे टू ट्वेंटी, तो two twenty into two twenty, नीचे कितना है हंड्रेड, ठीक है। ये जीरो जीरो कट गया, ट्वेंटी टू इंटू टू आपका यहाँ पे बच गया। तो रेजिस्टेंस हमको निकालना था we square by P, तो we square twenty two, हाँ ये twenty two, yes twenty two into twenty two divided by आपको हंड्रेड करेंगे, हाँ। तो ट्वेंटी टू का आपको क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो इसका आंसर तो फोर एटी फोर ओम होना चाहिए था, पर यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है तो ऑप्शन नन ऑफ these होगा, ठीक है। यस, ट्वेंटी टू का स्क्वायर ही यहाँ पर होगा इसका, ठीक है। तो ये आपका फोर एटी फोर आपका हो जाएगा, ठीक है। ये सबको समझ में आ गया आपको। तो सिक्स्थ क्वेश्चन समझ में आ गया। अब देखो सेवन्थ क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। सेवन्थ क्वेश्चन लेते हैं कि एक मानक लंबाई की कॉपर तार के आयतन को बिना परिवर्तन किए उसकी लंबाई खींचकर तीन गुना हमने बढ़ा दी, अब तार का जो रेजिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा। ऑप्शन ए है, अभी समझाता हूँ, थ्री टाइम्स है, ऑप्शन बी है आपका यहाँ पे नाइन टाइम्स है, और ऑप्शन सी है यहाँ पे आपका वन बाय एन है, और ऑप्शन डी है यहाँ पे नन ऑफ। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक वायर है, ठीक है, अब इसका आपने रेजिस्टेंस, इसका आपने वॉल्यूम चेंज नहीं करना है और इसको आपने ऐसे करके बड़ा कर दिया, ठीक है। तो ये पहले जो था, ये पहले था मान लो इसकी लेंथ थी एल, अब आपने इसकी लेंथ क्या कर दी है, एन इंटू एल कर दी है, इतना आपने बढ़ा दिया, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स, अब हमको बताना है कि इसका रेजिस्टेंस मान लीजिए आर वन है, अब नया रेजिस्टेंस इसका are to है, तो R two divide by R one कितना है, मतलब थ्री टाइम्स हो गया, नाइन टाइम्स हो गया, वन बाय एन हो गया, और नॉन ऑफ these option यहाँ पे दे रखा है। समझ में आया सभी स्टूडेंट्स को क्या क्वेश्चन पूछा गया है आप लोगों से। अब देखो कैसे इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। देखो वॉल्यूम, ये फर्स्ट केस है और ये आपका सेकंड केस है, वॉल्यूम दोनों केसेस में क्या है, सेम है, तो V one is equal to V two है, ठीक है। अच्छा ये है एल और ये है एरिया, हम्म तो देखो we one क्या है आपका, एल इंटू ए है, एल इंटू ए है, ठीक है। अब आपने नया जो वॉल्यूम है वो क्या है, नई लेंथ है, जो भी लेंथ है वो किसके बराबर है, एन इंटू एल के बराबर है। अब जो नया एरिया है आपका वो है आपका ए टू है, ठीक है। तो A two is equal to क्या हो गया, ए डिवाइड बाई एन हो गया। ये समझ में आ गया सभी को कि ए टू क्या हो गया, ए टू हो गया आपका ए डिवाइड बाई एन हो गया। अब देखो, अब देखो एल टू क्या है, एन इंटू एल है, और ए टू क्या है आपका, ए डिवाइडेड बाई एन है, ठीक है। अब देखो R is equal to rho L divided by A है, ठीक है। और जो नया जो रेजिस्टेंस है are to वो क्या है, रो एल, जो नई लेंथ है एल टू, और नया जो एरिया है ए टू। अब देखो रो एल टू की वैल्यू क्या है, एन इंटू एल है, और ए टू की वैल्यू क्या है, ए डिवाइड बाय एन, मतलब एन ऊपर चला गया, तो ये क्या हो गया N square rho L divide by A. अब रो एल बाई ए समझ में आ रहा है क्या है, आर है, तो एन स्क्वायर इंटू are है, ठीक है। तो जो नया रेजिस्टेंस होगा वो एन स्क्वायर are होगा। अब एन की वैल्यू यहाँ पे क्या है, थ्री, थ्री टाइम्स किया हुआ है, तो अब क्या हो जाएगा, नाइन टाइम्स इसका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन बी में जिसने टिक किया है वो सही है। समझ में आ गया, एक जनरल फॉर्मूला हमने बताया वो किसके, अगर हम लेंथ को बढ़ा देते हैं तो हमारा जो नया जो आएगा वो आएगा कितना, एन स्क्वायर आएगा। अब मैं इसी में एक और क्वेश्चन करा देता हूँ मैं आपको कि देखो अभी मैंने जो इसका एरिया है ना वो मैंने अगर एन टाइम्स इसका कर दिया तो आप बताओ कि जो न्यू रेजिस्टेंस है वो कितना होगा, और वॉल्यूम मैंने चेंज नहीं किया, न्यू रेजिस्टेंस आपको बताना है, एरिया मैंने एन टाइम्स कर दिया है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को लेते हैं। देखो वॉल्यूम हमने सेम रखा है तो V one is equal to V two है, और वॉल्यूम वन क्या है आपका ए वन इंटू आपकी लेंथ एल वन, और ये क्या है A two into length L two है, ठीक है। अब आपका जो नया एरिया है वो एन इंटू ए वन आपने कर दिया है नया एरिया, एल टू ये है, ए वन ये है, एल वन ये है। यहाँ से आपने क्या पाया, यहाँ से आपने पाया ए वन और ए वन कट गए तो एल टू क्या आया आपका L one divide by N आया, ठीक है। एल टू क्या आया, L one divide by N आया। अब देखो are is equal to क्या होता है, rho L divide by A होता है। तो जो नया रेजिस्टेंस are to है वो क्या हो गया, रो एल टू और ए टू के बराबर हो गया। अब देखो रो एल टू क्या है आपका, एल टू क्या है आपका L one divide by N है, और ए टू क्या है आपका, ए टू क्या है आपका एन इंटू ए वन है, ठीक है। तो ये किसके बराबर हो गया आपका रो एल वन ए वन, और नीचे क्या आ रहा है यहाँ पे एन स्क्वायर आ रहा है, है ना, एन स्क्वायर आ रहा है नहीं आ रहा। तो अब जो है अगर आपने इसको एरिया को आपने अगर एन टाइम्स बढ़ा दिया तो ये one by N square of R one हो जाएगा। तो सभी स्टूडेंट्स को समझ में आया। अगर मैं अगर मैं लेंथ बढ़ाता हूँ एन टाइम्स तो रेजिस्टेंस हो जाएगा N into N square into R one हो जाएगा। अगर मैं एरिया बढ़ाता हूँ एन टाइम्स, अगर मैं एरिया बढ़ाता हूँ एन टाइम्स तो नया रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, R one divide by N square हो जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। दोनों क्वेश्चन हमने यहाँ पे समझ लिए कैसे आपको सॉल्व करने हैं। तो ये देखो ये हमने यहाँ पे लिया हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन भी हमने यहाँ पे, सेवन्थ क्वेश्चन भी हमने यहाँ पे ले लिया। अब देखो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब हम बढ़ेंगे एट्थ क्वेश्चन की ओर। एट्थ क्वेश्चन है कि I S code के अकॉर्डिंग जो अर्थ का वायर होता है, अर्थ का वायर होता है उसका कलर आपको बताना है, ठीक है। तो जो पहला ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है वो दे रखा है रेड, जो ऑप्शन बी जो दे रखा है वो दे रखा है ब्लू, और ऑप्शन सी जो दे रखा है आपको दे रखा है ब्लैक, और ऑप्शन डी जो है आपको दे रखा है ग्रीन। बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा इसका आंसर।
इसका राइट आंसर होगा ग्रीन। अर्थ का तार, देखो लाइन न्यूट्रल और अर्थ, लाइन न्यूट्रल और अर्थ। आपने अपने घरों में मिक्सी देखी होगी या फिर आपने घरों में प्रेस देखी होगी, ठीक है, या फिर आपने टीवी का स्विच देखा होगा। तो इसमें स्विच में आपने देखना थ्री वायर्स इस प्रकार से होते हैं, और इसकी जो केबल होती है ना अंदर से आप कभी देखना इसको, यहाँ पे जब आप इसको खोलेंगे तो थ्री वायर्स आपको मिलेंगे, एक आपको रेड मिलेगा, एक आपको ब्लैक मिलेगा और एक आपको जो है मिलेगा ग्रीन। तो जनरली जो रेड होता है वो लाइन के लिए, ब्लैक न्यूट्रल के लिए लिया जाता है, और जो ग्रीन जो होता है ना वो लिया जाता है आपके अर्थ के लिए। इसको याद करने का तरीका ये भी है कि जो अर्थ होती है ना, अर्थ, उसमें क्या लगते हैं, पेड़ लगते हैं, पौधे लगते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया कलर अर्थ का क्या हो जाता है, ग्रीन, ठीक है। तो इस ग्रीन से भी आप याद कर सकते हैं आपके अर्थ का कलर, अर्थ के वायर का कलर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सबको समझ में आ गया, इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है तो मेरे ख्याल से। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, नाइन्थ क्वेश्चन है। उसमें ये है कि अगर किसी वायर है उसको हमने लंबाई उसकी एन टाइम्स कर दी है, अगर हमने वायर की जो लेंथ है वो हमने एन टाइम्स कर दी है, ठीक है, तो हमको ये बताना है कि जो न्यू रेजिस्टेंस है, न्यू रेजिस्टेंस है वो क्या होगा। ये अभी अभी हमने सॉल्व किया था। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है आपका N into R, option B है आपका R divided by N, option C है आपका एन स्क्वायर इंटू are और ऑप्शन डी है यहाँ पे आपका R divide by N square. क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा एन स्क्वायर इंटू are, ठीक है। अभी इसका डेरिवेशन हमने ले लिया था, ठीक है, दोबारा लेने की जरूरत नहीं है, समझ में आ गया आप सबको। अब देखो टेंथ क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। टेंथ क्वेश्चन है कि तार के इंसुलेशन की मोटाई किसके मान पर निर्भर करती है? इंसुलेशन कवर, इंसुलेशन का जो कवर होता है उसकी जो थिकनेस होती है, थिकनेस होती है वो डिपेंड किस पे करती है, डिपेंड्स ऑन, पहला ऑप्शन है इसमें वोल्टेज, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है इसमें आपका करंट, और ऑप्शन सी जो है यहाँ पे वो है यहाँ पे रेजिस्टेंस, और ऑप्शन डी जो है यहाँ पे वो है कंडक्टिविटी। तो बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा वोल्टेज। इंसुलेशन कवर, आप जब भी कोई केबल देखोगे उसमें दो चीज लिखी रहती है, एक तो करंट एम्पियर लिखा था सिक्स एम्पियर, एक लिखा रहेगा वोल्टेज जैसे कि इलेवन हंड्रेड वोल्टेज। तो वो क्या बताता है, इंसुलेशन, इंसुलेशन जो है इसकी बताता है। तो इंसुलेशन कवर की मोटाई, एक जैसे वायर है, इस पे आप इंसुलेशन करोगे, ठीक है, लेयर से इंसुलेशन आप कर दोगे इस प्रकार से। तो ये जो इंसुलेशन का जो कवर है, जो ये लेंथ आप जो देख रहे हो ना, ये किस पे डिपेंड करेगी, ये कि वोल्टेज क्या है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे एक और वायर है, ये आपका लाइन वायर है और ये आपका न्यूट्रल वायर है, ठीक है। अगर वोल्टेज आपकी मान लीजिए इलेवन हंड्रेड वोल्टेज है, ठीक है, और यहाँ पे इस वायर और इस वायर के बीच में वोल्टेज इलेवन हंड्रेड वोल्टेज है और इसका रेजिस्टेंस इसका रेजिस्टेंस हाई नहीं है, ठीक है, तो क्या होगा कि करंट यहाँ से फ्लो होके ये शॉर्ट कर देगा। तो अगर ज़्यादा वोल्टेज होगी तो हमको जो इसका जो इंसुलेशन जो है कवर जो है उसकी लेंथ, उसकी जो थिकनेस है वो हमको क्या रखनी पड़ेगी, हाई रखनी पड़ेगी, जिससे कि करंट आपकी लाइन टू न्यूट्रल फ्लो ना हो। मतलब करंट आपकी ऐसे तो फ्लो हो ही नहीं है, अंदर कॉपर कंडक्टर है, पर ऐसा नहीं हो कि इंसुलेशन को निकाल के, इंसुलेशन को हटा के यहाँ से करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाए। तो ये डिपेंड करेगा कि वोल्टेज पे हम रन कर रहे हैं इन केबल्स को। तो इंसुलेशन कवर की थिकनेस डिपेंड करेगी किस पे करेगी, वोल्टेज पे कवर करेगी, ठीक है। तो ये हमारा टेंथ क्वेश्चन हो गया। अब देखो इलेवेंथ क्वेश्चन लेते हैं अपन। इलेवेंथ क्वेश्चन ये है कि यदि किसी विद्युत प्रतिरोध की लंबाई को दुगना कर दिया जाए तो इसकी प्रतिरोधकता पर क्या इसका प्रभाव पड़ेगा। देखो अगर length of wire is made double, length of wire को अगर मैं डबल कर दूंगा तो affect affect on its resistivity क्या होगा। अगर इस क्वेश्चन को पूछूं is made double तो इसकी रेजिस्टिविटी पे इसका क्या अफेक्ट होगा, तो पहला ऑप्शन है कि वो मल्टीप्लाई बाय टू हो जाएगी रेजिस्टिविटी, ऑप्शन बी है फोर्थ मल्टीप्लाई बाय फोर हो जाएगी, ऑप्शन सी है वन बाय फोर से मल्टीप्लाई कर लो सर, और ऑप्शन डी है नो चेंज। बताएं स्टूडेंट क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा नो चेंज। ये बात की गई है रेजिस्टिविटी की, रेजिस्टेंस की बात नहीं की गई है। Are is equal to होता है रो एल बाय ए होता है, ठीक है। तो रो जो होता है ना वो प्रॉपर्टी होती है, रो क्या होती है, प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल होती है। तो अगर प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल है रो आपकी, ठीक है। तो रो प्रॉपर्टी मटेरियल है, आपने मटेरियल चेंज नहीं करे, आपने लेंथ चेंज करी है। अगर आप मटेरियल चेंज करते तब ये आपकी रो चेंज हो सकती है। तो रेजिस्टिविटी जो है मटेरियल की प्रॉपर्टी है, तो मटेरियल आपने चेंज नहीं किया भाई, तो आपकी इसमें क्या आएगा आपका राइट आंसर, राइट आंसर होगा नो चेंज, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हमने और लिए हैं आपके। अब कुछ क्वेश्चंस मैं और लूंगा आपको, कोड वाले जो है बीबी रॉय वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो मैं और आपको कुछ और लूंगा। एक मिनट, एक क्वेश्चन लास्ट और ले लेता हूं मैं इस सीरीज का, उसके बाद में देखो ये क्वेश्चन ये है कि साठ वॉट है और हंड्रेड वोल्ट है, ठीक है, एंड आपका हंड्रेड what है और आपका हंड्रेड वोल्ट है, ठीक है, कि दो लैंपों को दो सौ वोल्ट की सप्लाई से हमने are connected by two hundred volt supply से हमने इसको कनेक्ट किया, ठीक है। सो, हमको ये आर कनेक्ट, और ये जो बल्ब है ना ये आर कनेक्टेड इन सीरीज, इनको हमने किस में कनेक्ट किया है, सीरीज में कनेक्ट किया हुआ है। तो करंट इन लैंप, लैंप में जो करंट होगी वो क्या होगी हमसे पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन है डिफरेंट होगी, ठीक है, ऑप्शन बी है यहाँ पे सेम होगी, ठीक है, ऑप्शन सी है more in hundred watt lamp, ठीक है, और ऑप्शन डी है आपका सिक्सटी what lamp में ये हाई होगी। समझ में आया क्वेश्चन भाई? देखो ये एक बल्ब ये है, एक बल्ब ये है, इसकी रेटिंग है सिक्सटी what hundred volt, इसकी रेटिंग है हंड्रेड what hundred volt. अब अगर इसको मैंने सीरीज में कनेक्ट करता हूँ, सप्लाई मैंने यहाँ पे ऐसे कनेक्ट कर दी, तो बताओ कि जो करंट होगी इन लैंप में वो क्या होगी, सेम होगी, डिफरेंट होगी, सेम होगी, मोर हंड्रेड what में होगी, या फिर लैंप सिक्सटी what के लैंप में हाई होगी? बताओ स्टूडेंट क्या होगा इसका राइट आंसर? भाई यहाँ पे आंसर होगा सेम, क्यों भाई सीरीज में कनेक्ट करोगे तो करंट तो आपकी सेम, जो यहाँ पे करंट फ्लो होगी वो करंट यहाँ पे फ्लो होगी। ये तो क्वेश्चन था हलवा क्वेश्चन, ठीक है। अब मैं आपको इसका वेरिएशन दे रहा हूँ। आप मुझे ये बताओ कि अगर मैं इन दोनों बल्ब को पैरेलल में लगा दूं, इन बल्ब दोनों बल्ब को पैरेलल में लगा दूं, ठीक है। अब मुझको ये बताओ कि हाई करंट किस में फ्लो होगी, एक है सिक्सटी what hundred volt, ठीक है, और एक है आपका हंड्रेड what hundred watt और हंड्रेड। अब बताओ किस में करंट ज्यादा फ्लो होगी। तो देखो स्टूडेंट, अब यहाँ पे मैंने हंड्रेड वोल्ट की सप्लाई कनेक्ट कर ली है, या फिर मैंने फिफ्टी वोल्ट जो भी मैं कनेक्ट करना चाहूँ, मैंने फिफ्टी वोल्ट की कनेक्ट कर दी है, ठीक है। अब बताओ भाई, देखो इसका रेजिस्टेंस है आर वन, इसका रेजिस्टेंस है are to, ये जो रेटिंग दे रखी होती है इससे आप रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालने के लिए दी होती है, ये समझो आप। अब आर वन की वैल्यू क्या होगी, V square divide by P। तो we square कितनी है, hundred square divide by sixty. अब देखो are to की वैल्यू क्या है, V square divide by P। V square कितनी रखी है, hundred divide by hundred square divide by आपका हंड्रेड यहाँ पर। तो देखो आर वन और are to compare करोगे तो क्या मिला आपको, आर वन की वैल्यू किस ज्यादा है are to से, ठीक है, आर वन की वैल्यू ज्यादा है are to से, क्योंकि नीचे यहाँ पे सौ लिखा है, यहाँ पे साठ लिखा है, ठीक है, यहाँ पे हंड्रेड लिखा है, यहाँ पे सिक्सटी लिखा है, तो आर वन की वैल्यू ज्यादा है are to से। तो करंट कहाँ बहना चाहिए, जहाँ पे हाई रेजिस्टेंस हो, जहाँ पे लो रेजिस्टेंस हो, करंट बहेगी जहाँ पे लो रेजिस्टेंस होगा। तो are to पे करंट ज्यादा बहना चाहिए, फ्लो होना चाहिए, तो यहाँ पे करंट आपका आंसर होता are to आपका आंसर राइट होता। तो इस क्वेश्चन में सीरीज बोला गया है, वो बहुत इजी क्वेश्चन हो गया। एग्जाम में आएगा पैरेलल, तो आपको रेजिस्टेंस निकालना होगा, एक कंपैरिजन करना पड़ेगा, और जिसका रेजिस्टेंस होगा कम, लो होगा, वहां से करंट जाएगी आपकी ज्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ट्वेल्व क्वेश्चन समथिंग ले लिए हैं, और इसके बाद में नेक्स्ट जो लेने वाला हूँ वो रेजिस्टेंस बोर्ड के कुछ Basic Electricity के क्वेश्चंस, ठीक है स्टूडेंट्स।
हेलो दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर ले व बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे चैनल का हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। Theory to practical dot com जो आपको प्रोवाइड कराता है most powerful study material for your most powerful preparation.